Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों, क्या आप भी गिरते हुए मार्केट में पैसा बनाना चाहते हो? अगर आप पैसा बनाना चाहते हो तो इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं अगर आप STBT करना चाहते हैं, यानी सेल टुडे बाय टुमारो, ठीक है, अगर ये आप लेके जाना चाहते हैं तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी मैं आज आपको बताने वाला हूँ, जिसमें आज हम जानेंगे कि किस तरीके से हमने जो stock सिलेक्शन करना है और उसको किस टाइम पे हमने उसको सेल करना है और दूसरे दिन मॉर्निंग में आते ही हमने उसको कब बाई कर लेना है, ठीक है, वो हमने फ्यूचर ऑप्शंस में करना है या कैश में भी कर सकते हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन आज हम जानेंगे इस वीडियो में एंड तक, तो बने रहिएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, STBT क्या होता है? सेल टुडे बाय टुमारो, मतलब अगर आप कैश में सेल करना चाहोगे किसी भी stocks को तो आप नहीं कर सकते बिल्कुल भी STBT में। सेम कर सकते हो आप intraday में, लेकिन आप स्विंग कैरी नहीं कर सकते STBT में। आपने उसको ऑप्शंस या फ्यूचर्स में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने ऑप्शंस एंड फ्यूचर वाले ही आपने stocks सेलेक्ट करने हैं। वो stock कैसे सेलेक्ट करने हैं वो आज मैं बताऊंगा आपको, और बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी रहने वाली है। अब इसमें क्या होगा कि अगर मान के चलो जैसे ये stock है, अभी आप देख पा रहे हैं, ये मैंने फाइंड आउट किया है शेल, ठीक है। अब इसमें देखिए आप कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। कल आपने इसका फ्यूचर्स या ऑप्शन 90 के आसपास बाई किया होता तो अब यहाँ पे देखिए कितना अच्छा टारगेट आपको देखने को मिला है, ठीक है। इस तरीके से आप जो है एक दिन पहले आप इसको लेके जाएंगे और दूसरे दिन आते ही अपना प्रॉफिट बुक करना है सीधा। तो ना दोस्तों अभी हम चलते हैं अपने स्क्रीनर पे। तो दोस्तों मैंने ऑलरेडी स्क्रीनर बनाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऑल जो फिल्टर्स लगाए हुए हैं मैंने फ्यूचर सेगमेंट में लगाए हुए हैं, ठीक है। ये वाले मैंने स्क्रीनर लगाया हुआ है, तो इसको आप लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं भी आता बनाना तो डोंट वरी, मैंने ये स्क्रीनर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसको लगा के यहाँ पे जो है रन स्कैन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से आपको सामने लिस्ट खुल जाएगी stocks की, और इन stocks में आपने सबसे एंड से शुरू कर शुरुआत करनी है, ठीक है। जो सबसे एंड वाला stock है वो आपने देखना है, फिर उसके बाद ये देखना है, फिर ये देखना, फिर ये देखना, फिर ये देखना है। इस तरीके से आपने नीचे से शुरुआत करनी है, ठीक है। तो जिसमें भी आपने बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगी, और इसमें प्राइस एक्शन का भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको प्राइस एक्शन आता है तो। तो नाउ अभी हम इंडस टावर पे क्लिक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा सेल ऑफ इस stock में आया हुआ है, ठीक है। इसने जो है अपना मूविंग एवरेज भी क्रॉस कर दिया है और इस प्राइस में जो है सेलिंग कंटिन्यू रह सकती है। तो इसमें हमने क्या करना है, 250 पे ये स्कैन करना है अपना स्क्रीनर, ठीक है। और उसके बाद जो है 5 stocks आपने सेलेक्ट करने हैं, 5 में से भी कोई भी आप लेके जा सकते हो, 1 2 जो भी अपनी मर्जी है, ठीक है।
उसमें आपने ये देखना है कि उस stocks में जो है कितनी गिरावट आ चुकी है और उसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल कहाँ होगा। जैसे इसमें अभी जो सपोर्ट बन रहा है वो ये बन रहा है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो आपने क्या कर लेना है, दो पचास पे इसको बाई कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद जो है नेक्स्ट डे जो भी गैप डाउन खुले या सीधा उसके बाद जो है अपनी चाल पकड़ जाए नीचे की तरफ, तो हमने जो है अपना प्रॉफिट बुक टाइम से कर लेना है, ठीक है। अब इसी तरीके से मैं जो है अपना दूसरा stock दिखाता हूँ। सेकंड stock है हमारा सेल, जो कि अभी हम देख रहे थे, ये देखिए इसमें देखिए दोस्तों कितना अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला है दो दिन से। अब ये चीज़ें जो है आपने पहले पकड़नी होती हैं। अगर कल आप इस स्क्रीनर का यूज़ करेंगे और इसको स्कैन करेंगे तो आपको ऐसे कोई ना कोई stocks मिल जाएंगे जो अभी STBT के लिए रेडी हो रहे हैं, वो stocks आपको फाइंड आउट हो जाएंगे। एंड then उसमें जो है आपने यहाँ पे पोजीशन को सेल कर देना है और उसके बाद जो है अपना अच्छा खासा प्रॉफिट नेक्स्ट डे बुक कर लेना है। दोस्तों इसमें जो चांसेस होते हैं प्रॉफिट के वो 90% होते हैं, क्योंकि होता क्या है अगर मार्केट ओवरऑल मार्केट गिर रही हो हमारी और उसके बाद हमको किसी भी stocks को जो गिरता हुआ stocks है उसको स्कैन करने के बाद अगर हम उसको लेके जाते हैं तो उसमें 99% चांसेस होते हैं कि वो गैप डाउन खुलेगा और गैप डाउन खुलने के बाद भी वो जो है नीचे की तरफ ही अपना मूवमेंट दिखाएगा। अब यहाँ पे देखो वॉल्यूम देखो कितनी ज़बरदस्त है। दोस्तों यहाँ पे क्या है, जो ये सेलिंग हो रही है ये एक बड़ा पैसा डंप किया जा रहा है, इस वजह से ये सेलिंग हो रही है, क्योंकि हमारे छोटे मोटे पैसे से ये जो है प्राइस में कोई फ्लक्चुएशन नहीं होती, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है अपनी पोजीशन को बना सकते हैं और नेक्स्ट डे उसमें आके जो है अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से हम जो है थर्ड stocks देख लेते हैं। दोस्तों इसमें जो हमारा सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो ये है फर्स्ट सपोर्ट, एंड उसके बाद अगर ये गिरता है तो एक बहुत अच्छी गिरावट देखने को हमें मिल सकती है। तो यहाँ पे हम जो है नज़र रख सकते हैं, उसके बाद जो है इसमें अच्छा खासा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। एंड फोर्थ stock है हमारा L N T. L N T में आप देख लीजिए कितनी अच्छी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है STBT लेके जा सकते हैं और नेक्स्ट डे अपना जो है प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। एंड इसके बाद हम लास्ट ये वाला है और देख लेते हैं एक बार, Mahindra and Mahindra finance services. Okay, तो दोस्तों ये अपने जो है सपोर्ट के आसपास से बाउंस बैक कर रहा है। ऐसे stocks को आपने अवॉइड करना है, ऐसा stock आपने नहीं लेना है। जब ये अपने इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करे तो ही इसको लेके जाना है, वरना इसको अवॉइड कर देना। क्योंकि देखो आप वॉल्यूम भी देख पा रहे हैं, पहले यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ी हुई थी और उसके बाद जो वॉल्यूम कम हो चुकी है, तो जो गिरावट थी वो यहाँ पे आ चुकी है। उसके बाद आप एक्सेप्टेशन मत रखना कि ये गिरावट अब कंटिन्यू रहेगी। तो इस तरीके से आपने जो stocks फाइंड आउट करने हैं इस स्क्रीनर के थ्रू और आप अपनी STBT को एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, thanks for watching.